ये तो ज़िंदगी की सच्चाई है, लेकिन एक दूसरी चीज़ है कि जैसे वो आपने देखी होगी होम्योपैथी की गोलियाँ। होम्योपैथी में गोलियाँ जो छोटी छोटी चलती हैं वो हमेशा गोलियाँ मीठी ही रहती है, लेकिन उन गोलियों में कड़वी दवाइयाँ रहती हैं। तो मीठा खिला खिलाकर कड़वी दवाई पिला दिया जाता है। ऊपर मिठास है, अंदर कड़वाहट है, लेकिन खिला दिया जाता है। तो मेन क्या है कि होम्योपैथी की दवाइयों की मीठी गोलियां ज़रूरी नहीं है, वो कड़वी दवाई अंदर जाए ये ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन वो जाएगी कैसे? जब मिठाई को देखकर, मिठास को देखकर ही जुबान खुलेगी, मुंह खुलेगा, और तब दवाई अंदर जाएगी और मिठास के बहाने कड़वाहट चली जाएगी। तो यहाँ क्या है, प्रेम नाम का आवरण रिश्ते में चढ़ाया जाता है ऊपर, और उस प्रेम के अंदर छिपी हुई कामनाएं होती हैं जो प्रेम की गोली खिलाकर कामनाओं की पूर्ति की जाती है। तो सबके पीछे यही है, ये रिलेशनशिप में यही है। जैसे आप अगर मछलियों को पकड़ने जाओगे, आप कांटे डालोगे, बंसी डालोगे पानी में, तो बंसी में कांटा तो छिपा रहता है, आटा ही रहता है ना ऊपर, या कोई ऐसी चीज़ लगा दी जाती है उस कांटे के ऊपर जिसको देखकर मछलियाँ अट्रैक्ट होती हैं। जैसे आटे को लगा देते हैं और आटे को खाने मछलियाँ आती हैं और कांटे में फंस जाती है। आटा हमेशा ऊपर रहता है, कांटा अंदर छिपा हुआ रहता है। ये हिडन एजेंडा है, ये रिलेशनशिप में ये खूब चलता है। यही कारण है कि आज के समय में जो रिश्ते खराब हो रहे हैं तो क्यों खराब हो रहे हैं। मैं एक मतलब सच्चाई आपको बताऊं कि अजीब सी समाज की स्थिति होते जा रही है। एक समय था जब मैं देखता था कि लड़के बड़े उतावले होते थे शादी करने के लिए। शादी करने के लिए तो सभी अंदर से तो इच्छा होती है, जो बहनें होती हैं वो थोड़ा बोलती नहीं है, लेकिन अंदर से तो उनकी भी इच्छा होती है, है ना। और लड़के तो खुल के बोल देते हैं, थोड़े लड़के होते हैं बेशर्म होते हैं तो थोड़ा बोल देते हैं खुल के कि भाई ऐसा करना है। लेकिन अब की स्थिति है, जब से मैं देख रहा हूँ ये TV media और उसमें जो रिलेशनशिप दिखाए जा रहे हैं जिस तरीके से, हालत ऐसी हो गई है समाज की कि मैं ऐसे बहुत सारे परिवार को जानता हूँ जहाँ के लड़के शादी करने का नाम से भाग रहे हैं, वो शादी नहीं करना चाह रहे। मतलब शादी के नाम से ऐसा दहशत फैला हुआ है कि उनको लगता है पता नहीं शादी के बाद क्या हो जाएगा। ऐसा लग रहा है जैसे कि कितना बड़ा रिस्क हो गया है शादी करना, क्योंकि शादी के पहले वही अच्छी अच्छी बातें, मीठी मीठी बातें, आदर्श की बातें सब चलती हैं, और शादी के बाद कड़वी दवाई सामने आती है। उसके बाद पता चलता है कि अरे भाई मैंने तो गलत डिसीजन ले लिया। उसके बाद से बड़े बड़े अच्छे अच्छे फैमिलियों को मैं बर्बाद होते हुए देख रहा हूँ, बहुत सारे लोग तबाह हो गए।